नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज आप लोगों के सामने हम एक खास कार्यक्रम लेके आ रहे हैं। आज़ादी के पहले नई दिल्ली में स्थित तीन मूर्ति भवन उस समय के ब्रिटिश कमांडर इन चीफ का ऑफिशियल निवास होता था। स्वतंत्र भारत की सरकार ने इसे प्रधानमंत्री के ऑफिशियल रेसिडेंस में बदलने का फैसला किया। मई 1964 में 1964 में जब nehru जी की मृत्यु हुई, तब तक ये इमारत पूरी तरह से उनके नाम के साथ जुड़ चुकी थी। ऐसा प्रतीत होने लगा था कि तीन मूर्ति भवन और Jawaharlal Nehru एक दूसरे के पर्याय थे। उनकी मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के नेतृत्व वाली सरकार ने nehru के पैशंस को परपेचुएट करने के लिए इस इमारत को एक स्मारक में बदलने का फैसला किया। राष्ट्रपति एस राधाकृष्णन ने 14 नवंबर 1964 को मेमोरियल का उद्घाटन किया। यदि nehru जीवित होते तो यह दिन उनका पिचहत्तरवां जन्मदिन होता। 1 अप्रैल 1966 को Nehru memorial museum and library society की स्थापना की गई थी। ये एक पुस्तकालय, अनुसंधान केंद्र, आर्काइव ऑफ हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स और संग्रहालय चलाता था। पिछले सप्ताह सोसाइटी ने घोषणा की कि nehru का नाम हटा दिया गया है और अब इसे प्रधानमंत्री संग्रहालय और पुस्तकालय सोसाइटी के नाम से जाना जाएगा। जाहिर सी बात है, ये फैसला विवादपूर्ण है। हम आज इसके बारे में बात करेंगे, हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि nehru का नाम हटाना क्यों महत्वपूर्ण और ज़रूरी है इस सरकार के लिए। मेरे साथ इस खास कार्यक्रम में बात करने के लिए हैं mridula मुख़र्जी, जो हिंदुस्तान के शायद बहुत बड़े इतिहासकारों में हैं और सबसे बड़ी बात है कि ये NMML Nehru memorial museum library की जो सोसाइटी थी उसकी डायरेक्टर रह चुकी हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट दौर में। अ, सलिल मिश्रा, वो भी बहुत, अ, विख्यात इतिहासकार हैं। आप दोनों का इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अ, सलिल जी, आपने इंडियन एक्सप्रेस अखबार में एक बहुत ही बेहतरीन और पॉइंटेड किस्म का आर्टिकल भी लिखा है इस पर्टिकुलर चीज़ पे, अपने एक इतिहासकार के तौर पर अपने ओपिनियन को जताते हुए कि क्यों हटाया गया है। तो सबसे पहले तो मेरे ख्याल से ये सवाल समझना ज़रूरी है, nehru के साथ इस सरकार की प्रॉब्लम क्या है? बहुत ही सिंपल सवाल।
नीलांजन, <clears throat> पिछले कुछ सालों से हम एक nehru बैशिंग के दौर से गुजर रहे हैं और हमारे अतीत की जितनी भी समस्याएँ हैं घुमा फिरा के उनको nehru की नीति या nehru, Jawaharlal Nehru के कंधों पर उनको डाल दिया जाता है। एक वजह तो ये भी है कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो सैंतालीस से जो हमारे समाज का, राजनीति का बहुत ही महत्वपूर्ण, एक क्रूशियल, एक एक्सियल धुरी वाला पीरियड था, उसको nehru प्रिसाइड कर रहे थे और बहुत सारी नीतियां, बहुत सारे फैसले लिए गए थे। तो ये माना जा रहा था कि उसमें nehru की खास भूमिका है। एक फैसला, एक दबाव ये उठ रहा था कि एक भारत को चूंकि एक पाकिस्तान बन गया है जो कि मुस्लिम पाकिस्तान है, तो हिंदू इंडिया बनना चाहिए। आर्थिक नीतियां भी ये माना जा रहा था कि हमें जो है सेल्फ रिलायंस की जगह कहीं ना कहीं पे बिल्कुल ही ओपन अपनी इकोनॉमी को कर देना चाहिए। nehru की उस समय की नीतियों पर एक खास स्टैंप थी और अब ये माना जा रहा है कि वो एक तरह से हमारे लिए जैसे लाइबिलिटी थी। तो कहीं ना कहीं पे nehru को एक एस्केप गोट भी बनाया जा रहा है। जो भी कुछ समस्या हमारे अतीत के बारे में जिसकी कि आज भी छाप है, जो भी लग रही है, तो उसके लिए लगता है कि nehru को ही एकदम से जिम्मेदार बना दिया जाए। तो एक तो यही है कि nehru बैशिंग के दौर से गुजर रहे हैं और बहुत सारे छोटे छोटे कदम हैं जो एक, जिनकी एक सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस है, क्या उसका नाम रहता है, वो उस बड़ी एक तस्वीर का हिस्सा है। और दूसरा जो मुझे ताज्जुब ये भी लगता है कि मुझे, अब मैं बहुत पक्का तो नहीं हूं, लेकिन मुझे लग रहा है कि कुछ हमारे समाज में बुनियादी तौर पे, धरातल के तौर पे कुछ तब्दीलियां ऐसी हो रही हैं और कोशिश भी की जा रही है कि nehru की जो विरासत है, किस तरह का भारत होना चाहिए, भारत का क्या स्वरूप होना चाहिए, हमारा क्या भविष्य होना चाहिए, उसको लेके एक खास तरह की अपैथी, एक खास तरह की उपेक्षा और एक खास तरह का एक अपैथी ही मेरे समझ है, वो भी एक politics में भी और लार्जर सोसाइटी में भी है। तो ये मुझे लगता है कि ये दो चीज़ें जो हैं, मैं टू बिगिन विद ये दो चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहूँगा।
जी मृदुला जी, आप NMML की डायरेक्टर रह चुकी हैं। पिछले साल बहुत ही धूमधाम के साथ इस सरकार ने प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया, उसको लॉन्च किया और अभी भी उसको कोई मौका नहीं छोड़ा जाता उसको पब्लिसाइज करने का। ये कहा जाता है कि इस सरकार ने इसलिए बदला क्योंकि वो जो पहले की जो Museum थी वो पूरी nehru की पर्सनल प्रमोशन के लिए थी, कि ये बार-बार बोला जाता है कि nehru गांधी परिवार का ही प्रमोशन congress की सरकारें करती रही हैं और इसके पहले की भी जो सरकारें हैं उसको परिवर्तन करने में उसका ज़्यादा उन्होंने कुछ ज़्यादा काम नहीं कर पाए। तो सबसे पहले तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये जो पूरा का पूरा जो तीन मूर्ति भवन था, जिसके कई सारे एक्टिविटीज़ थे, जिसके बारे में मैंने जिक्र किया कि लाइब्रेरी थी, रिसर्च सेंटर था, आर्काइव्स है बहुत, और फिर Museum, कि ये nehru के प्रमोशन के लिए नहीं था। मुझे याद है कि जब आप डायरेक्टर थी तो उस समय भी हम लोग Museum में घूमे थे, एक बार आप भी थी वहाँ पे, तो जब हम लोग गए थे तो हम लोग देखे थे कि ये nehru का कोई प्रमोशन नहीं था, बल्कि राष्ट्रीय आंदोलन की कहानी बताती थी। तो जरा बताएँगे कि ये जो प्रचार है कि सिर्फ nehru के प्रमोशन के लिए था, ये पूरी तरह से गलत था, ये इसके बारे में जरा बताएँगे?
जैसे नीलांजन आपने कहा कि जो वहाँ पे Museum है, जो कि मेन बिल्डिंग जो है पुरानी वाली, जिसमें Jawaharlal Nehru खुद रहते थे, जो कमांडर इन चीफ की जो रेजिडेंस थी, वो कन्वर्ट हो गई Museum में।
जी। जी। रहते थे। जी।
तो लोगों को जान के ताज्जुब होगा कि सिर्फ दो या तीन कमरे <coughs> उसमें जो है वो रिटेन किए गए थे कि जैसे जिस समय Jawaharlal Nehru उसमें रहते थे, जैसे एक उनका बेडरूम, एक उनका जो रिसेप्शन वाला डाइनिंग रूम वगैरह था, बॉल रूम, और एक रिकंस्ट्रक्टेड स्टडी था जो उनका एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री में जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस वगैरह में था, उसको वहाँ से फर्नीचर वगैरह लगा के एक रिकंस्ट्रक्ट उनका स्टडी किया था।
जी। जी। जो जी। उसको रिकंस्ट्रक्ट।
तो ये तीन चार कमरे थे सिर्फ जो nehru से डायरेक्टली रिलेटेड थे, और बाकी जो पूरी बिल्डिंग थी उस पे जो Museum था, जो एग्जीबिशन थी, वो nehru की लाइफ पे नहीं थी।
जी।
वहाँ अगर आप शुरू करते हैं तो एक कमरा था जिसमें nehru का बचपन से लेके यूथ तक दिखाया जाता है, जब तक वो फ्रीडम स्ट्रगल एंटर कर लेते हैं, और वो सिर्फ एक कमरा था।
जी।
उसके बाद स्वतंत्रता संग्राम की पूरी कहानी शुरू हो जाती है।
जी।
तो पहले पूरा बैकग्राउंड में जाते हैं, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट की पूरा एक कमरा था, उसके बाद फिर कैसे मॉडरेट्स, एक्सट्रीमिस्ट्स, फिर गांधी, तो ये सारा एक एक करके पूरा फेज बाय फेज एक कमरे से दूसरे कमरे में पूरी कहानी उसकी विद फोटोग्राफ्स और टेक्स्ट जो थी दिखाई जाती थी।
किस तरह से, हाँ।
और फिर एक कमरा था जिसमें रेवोल्यूशनरीज के फोटो थे, जैसे भगत सिंह और उनके जो साथी थे। तो हर एस्पेक्ट जो था फ्रीडम स्ट्रगल का उस Museum में दिखाया गया था।
जी।
और कहीं ये भी नहीं था कि हर उसमें nehru को उभारा जाता था। जैसे शुरू कर दिया, nehru को ज्वाइन करा दिया फ्रीडम स्ट्रगल से पहले कमरे में, उसके बाद कहानी फ्रीडम स्ट्रगल की थी, nehru की नहीं थी। फिर एक एंड में जाके एक वो आता है जो as prime minister, making of modern India, तो उसमें फिर nehru थोड़े ज्यादा आते हैं क्योंकि ही इज प्राइम मिनिस्टर। पर वहां भी जो फोकस था कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना, उसके बाद इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कैसे हुआ, प्लानिंग कैसे हुई, तो एक हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया का एक था। तो पूरे में ही फोकस जो था वो कभी भी वो nehru सेंट्रिक था ही नहीं। ये एक बिल्कुल गलत इंप्रेशन था। दूसरा, जहां तक लाइब्रेरी और आर्काइव्स का सवाल है, तो वहां पे भी एक जैसे कि फोकस जो था वो फ्रीडम स्ट्रगल पे और मॉडर्न इंडिया की हिस्ट्री पे था।
जी।
तो हाँ, एक छोटा सेक्शन था जिसमें nehru पे जो बुक्स थी वो रखी थी, पर उतना उससे बड़ा सेक्शन था जिसपे गांधी जी पे बुक्स अलग रखी हुई थी।
हम्म।
तो एक nehru आना, एक गांधी आना, तो वहां भी कहीं आपको नहीं दिखेगा कि nehru को कोई ऐसे प्रमुखता दी हुई है। आर्काइव्स का जहां तक सवाल है, Jawaharlal Nehru के पेपर्स भी उसमें थे, पर हंड्रेड्स ऑफ फ्रीडम फाइटर्स के पेपर्स उसमें थे।
ऑल इंडिया हिंदू महासभा के पेपर्स भी उसमें थे, All India States People Conference के पेपर्स भी वहाँ रखे हुए हैं।
प्राइवेट पे प्राइवेट पेपर
तो गांधी पेपर्स का बहुत बड़ा कलेक्शन है वहाँ पे। तो अगर आप वो भी एनालाइज करें और कैसे चेंबर ऑफ कॉमर्स के पेपर्स हैं, मैं क्या क्या बताऊं, वो ह्यूज बहुत बड़ा एक आर्काइव्स है, नॉन गवर्नमेंट आर्काइव्स, पर उसमें कोई भी कहीं पे भी ये नहीं था कि nehru को उभार के दिखाया जा रहा है। कृष्णा मेनन के पेपर्स वहाँ पे है, पी एन हक्सर के पेपर्स वहाँ पे है, बहुत सारे डिप्लोमेट्स के पेपर्स वहाँ पे हैं। तो पता नहीं ये कैसे, ये एक पूरा जैसे कि जिस तरह से हर चीज़ में आजकल हम देखते हैं कि एक कहानी गढ़ दी जाती है और फिर उसको प्रोपेगेंडा कर करके कर करके लोगों को समझाया जाता है कि ये ऐसा ही, और लोग फिर विश्वास करने लग जाते हैं कि ये ऐसा ही है।
हम्म। सलिल जी, आपने कई दशकों से यहाँ के लाइब्रेरी का इस्तेमाल किया है, पहले एक छात्र के हैसियत से और उसके बाद में अध्यापक बने आप एक शोध करते हुए। तो आपको क्या लगता है कि ये जो संग्रहालय में जो मृदुला जी बता रही थी कि जो प्राइवेट पेपर्स और अलग-अलग किस्म के जो कैटेगरीज ऑफ पेपर्स हैं, ये कितने महत्वपूर्ण हैं और इसको सेफगार्ड करना कितना ज़रूरी है हिंदुस्तान में इतिहास की समझ को मतलब आगे और इस पे काम करने के लिए। हमने पिछले नौ सालों में ये भी देखा है कि सरकार का शोध से कोई खास किस्म का इच्छा नहीं है, मतलब बेसिकली जैसे मृदुला जी ने बताया कि कहानी रच दी जाती है और उसको फिर पब्लिसाइज किया जाता है। अभी हाल में हमने संगोल को लेके एक अजीब किस्म की कहानी देखी जो कि बिल्कुल ऐतिहासिक तथ्य से परे है, लेकिन फिर भी उसका प्रचार होता है और यही आगे चल के सत्य बनता है। तो क्या आपको यहाँ की जो आर्काइव्स हैं इसको कोई आगे चल के खतरा नजर आता है?
नीलांजन, अभी भी अगर बाहर से स्कॉलर्स आते हैं जो कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे काम करना चाहते हैं तो नेशनल आर्काइव से पहले वो तीन मूर्ति में आते हैं, Nehru memorial museum and library में आते हैं, इसलिए कि बहुत सारे ऐसे रिकॉर्ड्स यहाँ पर हैं जो कि नेशनल आर्काइव्स में नहीं है, प्राइवेट भी और सरकारी भी। अखबार, माइक्रोफिल्म पे अखबार, डेली न्यूज़पेपर्स नेशनल मूवमेंट के समय के, उन्नीसवीं सदी के भी, बीसवीं सदी के भी, उस समय के वाइस रॉयज के, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट्स के पेपर्स वो माइक्रोफिल्म पर, लिनलिथगो पेपर्स और वाइस रॉय वगैरह के और गवर्नर्स के उस समय के पेपर, इंडिविजुअल बड़े-बड़े नेताओं के पेपर्स, सप्रू, तेज बहादुर सप्रू के पेपर्स, सावरकर के पेपर्स। तो सावरकर पे आपको अच्छा काम करना है तो तीन मूर्ति से ज़्यादा बेहतर आपको कोई जगह मिलेगी ही नहीं। जब बी आर नंदा शायद पहले डायरेक्टर थे तो हिंदू महासभा के साथ वहां पर बहुत सारे उनके रिकॉर्ड्स उन्होंने लिए थे, तो उसके पैम्फलेट्स, छोटी मोटी राइटिंग्स, किताबें उनके नेताओं के, वो वो सारे एक जगह पे मिले हुए हैं। तो अगर आप हिंदू महासभा पे या कम्युनिस्ट पार्टी पे काम करना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि अभी भी सबसे बेहतर सोर्स जो है उसके लिए ये लाइब्रेरी है। तो लाइब्रेरी से ज़्यादा ये आर्काइव है प्राइवेट डेटा का, प्राइवेट रिकॉर्ड्स का। और ख़ास बात यह है, चूँकि मैंने तो 40 साल से वहाँ काम किया है, इतने बेहतर तरीके से वो ऑर्गेनाइज्ड है, इतना सारे रिकॉर्ड्स आपके लिए एक्सेसिबल हैं, तुरंत आपको मिल जाते हैं। और एक समय में कोशिश थी उनके डिजिटाइजेशन की, अगर वो हो जाता समय रहते, हो सकता है प्रोफेसर मुखर्जी उस पर बात करें, तब तो और भी बहुत अच्छा होता, लेकिन वो उसमें थोड़ी डिले हो गई। तो मुझे लगता है कि एक repository of records on modern India, private, British, Indian, organisational, individual, newspapers, reports, उस पर हमारे पूरे देश में इससे बेहतर कोई सोर्स नहीं है, बहुत ऑर्गेनाइज्ड और बहुत बेहतर। तो वो नाम nehru का है, लेकिन उसमें कोई स्पेसिफिकली nehru को लेके कुछ नहीं था। वो एक मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री को समझने के लिए मेरे हिसाब से सबसे बेहतरीन और सबसे वेल इक्विप्ड, एफिशिएंटली ऑर्गेनाइज्ड जगह थी।
जी। मृदुला जी, एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। हम लोग बात कर रहे हैं nehru, उनके नाम पे जो इंस्टीट्यूशन थी उसके बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन हमको बार-बार इसी पे बारे में बात भी करनी चाहिए कि nehru से असल में परेशानी क्या है। तो एक तरह से बेसिक सिंपलिस्टिकली अगर हम देखें तो हिंदुस्तान के जो दक्षिणपंथी जो ताकतें हैं, जो हमारे सरकार के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो उसी विचारधारा को विश्वास करते हैं। अगर उनके लिए कोई सबसे बड़ा मॉडर्न इंडिया में आइडियोलॉजिकल ओपोनेंट के तौर पे कोई था तो शायद nehru खड़े होते हैं। क्या ये फॉर्मुलेशन सही है कि nehru को हटाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि nehru ने उस पथ पर हिंदुस्तान को नहीं चलने दिया जिस पथ पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ या उससे जो जुड़े हुए जो संगठन थे वो ले जाना चाहते हैं आज़ादी के बाद?
आप जो कह रहे हैं बात बिल्कुल ठीक है, पर मैं उस पर आऊँगी, पर थोड़ा और जोड़ देती हूँ।
जी जी बिल्कुल।
मुझे लगता है कि गांधी जी और उनके विचार, गांधी जी का पूरा जीवन जो है वो भी उतना ही बड़ा इनके रास्ते में एक रुकावट है जितना कि Jawaharlal Nehru. पर गांधी जी का नाम इतना ऊँचा है कि उनको अभी तक फ्रंटली इनको हटाने की, अटैक करने की हिम्मत नहीं हो रही। हालाँकि आप देखेंगे कि कई तरह से साइड से, फ्रिंजेस से लोग बोलते हैं, उनको रोका नहीं जाता। अभी हाल ही में कई चीफ मिनिस्टर तक ने, कई बहुत बड़े-बड़े नेताओं ने,
जी। नहीं, नाथूराम नाथूराम गोडसे की तो आम बिल्कुल प्रशंसा होती है।
वही वही तो मैं कह रही हूँ, तो वही तरीके हैं गांधी को भी, गांधी जी को भी एक तरह से मार्जिनलाइज करने के लिए, पर अभी इतनी हिम्मत नहीं हुई है कि डायरेक्टली उनको किया जाए। पर Jawaharlal Nehru को तो डायरेक्ट अटैक बहुत दिन से आ, चल रहा है। और इसके मुझे लगता है कि एक तो सबसे बड़ा कारण ये है कि जहाँ तक इनके विचारधारा में सांप्रदायिकता का सवाल है तो Jawaharlal Nehru जो थे वो सांप्रदायिकता के बहुत क्लियर कट टर्म्स में अपोनेंट थे। गांधी जी भी उतने ही अपोनेंट थे, उनकी भाषा अलग थी। वो सांप्रदायिकता वर्ड नहीं यूज़ करते थे, पर वो कहते थे कि आपस में वैर नहीं होना चाहिए, नफरत नहीं होनी चाहिए, हारमोनी, लव। जहाँ तक Jawaharlal Nehru का सवाल है, वो एक एनालिटिकल और थ्योरेटिकल किस्म से भी बात करते थे। तो सबसे पहले हमारे देश में सांप्रदायिकता का विश्लेषण अगर किसी ने किया 1930 के दशक में, तो वो Jawaharlal Nehru ने किया और हिंदुस्तान के लोगों को समझाया कि ये क्यों खतरे से खाली नहीं है।
हम्म।
उन्होंने ही हमें बताया कि हिंदुस्तान में अगर कभी फांसीवाद आएगा तो वो ये एक मेजोरिटेरियन हिंदू कम्युनलिज्म के फॉर्म में ही आएगा, जो सब वार्निंग्स आजकल हम याद करते हैं, क्योंकि बहुत पहले हमें ये बताया गया था कि ये ये खतरे इस विचारधारा में होते हैं।
जी।
दूसरा मुझे एक और, तो वो तो है ही रुकावट, उनके आइडियाज़ बिल्कुल इनके आइडियाज़ के ऑपोजिट स्टैंड करते हैं। पर एक मुझे और भी इंटरेस्टिंग सी चीज़ लगती है, मुझे लगता है कि कहीं पे हमारे शायद जो प्रधानमंत्री है उनको एक तो nehru से क्लियरली हर चीज़ के लिए वो nehru को गिल्टी बताते ही हैं, पर कुछ जैसे nehru के साथ उनका कुछ खास लगाव या ऑब्सेशन भी है, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। हम्म।
वो nehru जैकेट को मोदी जैकेट बन गई। मुझे लगता है उनको जो पहले प्राइम मिनिस्टर का जो एक स्टैचर था, कहीं पे वो अपने आप को
इतिहास में वो nehru की जगह लेना चाहते हैं, क्या इसकी तरफ आपका संदेह?
लेना चाहते हैं। तो जी, मुझे, मुझे लगता है कि एक जैसे कहीं पे एक अगर साइकोलॉजिकल रीजन हम अगर ढूंढें तो कहीं पे एक उनमें ये कोई खास, जो मैं कह रही हूँ, लगाव है <laughs> nehru के साथ, खास अटैचमेंट या ऑब्सेशन है कि वो, वो जैसे वो रिप्लेस करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हम देखते हैं, ज़रूरत से बहुत ज़्यादा nehru को डिमिनिश करना, जैसे कि मुझे समझ नहीं आई कभी भी, आप प्रधानमंत्रियों के जिनके भी नाम में Museum बनाना चाहते हैं, दिल्ली में जगह कम है, आपके पास पैसे की कोई कमी है क्या? एक पूरा सेंट्रल विस्टा बन रहा है, हर कुछ आप बदल दे रहे हैं, बिल्डिंग्स तोड़ दे रहे हैं, नहीं बना दे रहे हैं, तो एक और Museum नहीं आप बना सकते थे? इसके साथ छेड़खानी करने की क्या ज़रूरत थी? nehru सिर्फ पहले प्रधानमंत्री नहीं थे, nehru हम सबसे इम्पोर्टेंट, मेरे इतिहासकार के नाते मैं कहूँगी कि वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम के सबसे माने हुए लीडर थे गांधी जी के बाद।
जी।
He was second only to Gandhi ji.
जी।
और उनका जो रोल था हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में, एक सिर्फ सैक्रिफाइस के तौर पे आप देख लीजिए, 9 साल से ज्यादा जेल काटी उन्होंने, सबसे ज्यादा।
हम्म।
आप गांधी जी के साथ और वल्लभ भाई पटेल और सबके साथ भी कंपेयर कर लीजिए, सबसे ज्यादा जेल उन्होंने काटी।
हम्म। हम्म।
हर बात पे ब्रिटिश उनको जेल में डाल देते, ये स्पीच दिए ये, क्योंकि वो उनसे डरते भी बहुत थे कि वो रेडिकल तरीके की बातें करते हैं, रेवोल्यूशनरी है, तो हमेशा उनकी कोशिश होती थी दबा के रखने की और इनको स्प्लिट करने की कि गांधी जी से किसी तरह ये अलग हो जाए।
जी। जी।
तो ये तो एक था। तो मुझे इसलिए भी बहुत बुरा लगता है कि हम जब nehru को डिमिनिश कर रहे हैं तो हम हमारी फ्रीडम स्ट्रगल को डिमिनिश कर रहे हैं।
जी।
ये पर्सनालिटी की बात नहीं है, इट्स हम nehru तो चले गए, बात हमारी है कि हम अपने जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स है, हमारी जो फ्रीडम स्ट्रगल है, उसको हम किस तरह से, इस तरह से उसकी एक तरह से तौहीन होते अपनी आँखों के सामने देख रहे हैं।
आप, आपने आपने हम्म, जी। जी सलिल भाई, अ, मृदुला जी ने अभी बहुत महत्वपूर्ण बात कही। उन्होंने कहा कि nehru को डिमिनिश करने का मतलब है कि आप हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को ही डिमिनिश कर रहे हैं। nehru को क्रिटिसाइज किया जाता है, अक्सर कहा जाता है, बहुत सिंपलिस्टिकली कहा जाता है कि हिंदुस्तान का बंटवारा नहीं होता अगर nehru को प्रधानमंत्री बनने की जल्दी नहीं होती। nehru से बेहतर प्रधानमंत्री सरदार पटेल होते। अब एक नई थियरी उभर के आई है कि अगर नेताजी होते तो शायद हिंदुस्तान का बंटवारा नहीं होता। तो ये जो इतिहास है, अगर वो ऐसा ना होता, कुछ और होता, तो इसके बारे में आपकी क्या सोच है? और ये जो पूरा का पूरा जो फैब्रिकेटेड कहानी है कि nehru को एट एनी कॉस्ट, इवन बंटवारे के कॉस्ट पे प्रधानमंत्री बनना था, इसके बारे में इतिहासकार के तौर पे आपकी क्या ओपिनियन है?
नीलांजन, पहले तो मुझे गालिब का शेर याद आ रहा है इस पर, nehru पर ही लागू होता कि गालिब अपने बारे में कह रहे हैं कि यारब जमाना मुझको मिटाता है किस लिए, लौहे जहाँ पे हर्फ मुकर्रर नहीं हूँ मैं, मैं वो अक्षर नहीं हूँ जो कि बार-बार लिखा जाएगा, वो कभी-कभार लिखा जाता है, क्यों उसको लोग मिटाने पे तुले हुए हैं?
जी।
और उसी में शायद जवाब भी शामिल है कि इसीलिए मिटाने पे तुले हुए हैं।
जी, जी।
तो मुझे लगता है आपके सवाल पे आते हुए कि एक तो इतिहास में ये जो काउंटर फैक्चुअल टेम्पटेशन या टेंडेंसी होती है, हमारे तो टीचर लोग हैं वो हमको बताते थे कि बहुत ध्यान से इसका इस्तेमाल करो, इसलिए कि जो हुआ उसके बारे तो हमें तो हम जानते हैं, एक ख़ास तरह के तथ्यों को डेटा का इस्तेमाल करके हम बता सकते हैं कि जो हुआ वो क्या हुआ और किस लिए हुआ। अब अगर ये बताना है, ये जाना जा, बत, किया जा सकता है काम कि यूँ होता तो क्या होता, अगर ये नहीं होता तो कैसे होता, लेकिन ये बहुत डिसिप्लिन की इसके लिए ज़रूरत होती है। लेकिन हमारे समाज में कोई भी इस पर उठ के कोई भी कभी भी कुछ भी बोल सकता है कि अगर ऐसा नहीं होता तो वैसा नहीं होता। वो किस आधार पे कहा जा रहा है, क्या फैक्चुअल बेसिस हैं, एक सेट ऑफ फैक्टर्स हैं, वेरिएबल्स हैं, कुछ वेरिएबल्स को निकाल रहे हैं तो अतीत कैसा बना होता, ये बताना बहुत मुश्किल होता है। और इसके लिए बहुत ट्रेनिंग, बहुत मेहनत इतिहास में, सोशल साइंस में, फिलॉसफी में करनी होती है। ये यूँ ही कहने की बात नहीं होती है। लेकिन ये टेम्पटेशन है, काउंटर फैक्चुअल का टेम्पटेशन है। हम एक खास तरह का अतीत चाहते हैं, अतीत वैसा हुआ नहीं, तो हमारे सामने ये होता है कि हम ये बता देंगे कि ऐसा नहीं होता तो वैसा हो गया होता, और एक हमने एक आदर्शीकृत अतीत हम अपना बना देते हैं। तो ये तो एक उसके पीछे एक राजनीतिक स्वार्थ होते हैं, राजनीतिक आधार भी होता है, लेकिन हम इतिहासकार लोग तो अपनी मर्जी से तो इतिहास नहीं लिख सकते हैं। तो हम एक वैकल्पिक अतीत की भी अगर बात करते हैं हाइपोथेटिकली, तो उसके भी लिए कि आधार होना चाहिए तथ्यों में और बहुत सारी चीज़ों में। लेकिन अब वो आजकल तो ऐसा ही चल रहा है, कोई भी कह देता है, तो <laughs> इससे ज़्यादा तो मैं क्या ही कहूँ इस पे। है
आजकल तो हर कोई इतिहासकार है। हमको तो लगता है हमारी ज़रूरत ही नहीं है हमारे समाज को, क्योंकि इतने सारे इतिहासकार मिल गए उनको, हर कोई उठ के इतिहास के बारे में बता देता है और खूब अथॉरिटी से बताते हैं।
ये बहुत ये बहुत मुश्किल काम हो पाता है बता पाना कि अगर ये जो फैक्टर्स हैं, एक कॉन्स्टिलेशन ऑफ फैक्टर्स है, इसमें से ये दो फैक्टर्स की जगह कोई और दो फैक्टर्स होते तो क्या होता। ये बहुत मुश्किल होता है और इसीलिए अक्सर हम लोगों से कहा भी जाता है जब हमारी ट्रेनिंग होती है कि आप काउंटर फैक्चुअल्स को अवॉइड कीजिए। एक टेम्पटेशन हमें भी होता है काउंटर फैक्चुअल्स के बारे में सोचने का, लेकिन उसके लिए बहुत ट्रेनिंग चाहिए होती है और इसी तरह से एक हाइपोथेटिकल अतीत के बारे में बात करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर विल पावर के आधार पे आप हिस्ट्री लिख रहे हैं तब आप कुछ भी कह सकते हैं, फिर आपको सौ खून माफ है।
विल पावर या state power?
Will power, state power.
Mridula ji, एक बात और इसी से जुड़ा हुआ कि खास एक परिवार का प्रमोशन हुआ है। अभी पिछले साल हिंदुस्तान ने अपनी आज़ादी के पिछहत्तर साल को का एक तरह से इस सरकार ने अमृत महोत्सव के नाम से एक जश्न सा मनाया और कहा कि हम लोग अमृत काल में घुस गए कि अब से लेके पिछहत्तर से लेके सौवें साल तक जब हमारी सेंटिनरी होगी दो में, ये हमारा अमृत काल है। जब जो कुछ जो हमारे एस्पिरेशन थे जो आज तक पिछली सरकारों ने पूरा नहीं किया, वो अब की जो सरकार है और जो आने वाले सरकार जो इन्हीं के शायद पथ पर चलेंगे, इनका इनकी ये सोच है कि वो पूरा कर देंगे। तो और इसमें एक चीज़ और किया गया कि उन्होंने ये कहा कि हमें उन आज़ादी के सेनानियों की कहानी बतानी है जिनको कम्प्लीटली इग्नोर किया है। उसमें सबसे बड़े स्तंभ के तौर पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस को खड़ा किया, जो सेंट्रल विस्ता के जो जो खाली जो कैनोपी थी वहाँ पे उनका स्टैचू को उन्होंने इंस्टॉल किया। तो इस तरह से जो एक दूसरा इतिहास को ये लोग प्रमोट कर रहे हैं, जिसमें ये एक्यूज कर रहे हैं कि उन लोगों को विलफुली इनका इनके रोल को नहीं प्रमोट किया गया, इसके बारे में बात नहीं किया जाता। इसके बारे में एज इतिहासकार आपकी क्या राय है? नेताजी का जिस तरह से प्रमोशन हुआ उस समय जो कहानियां रची गई कि क्यों नेताजी को उतना नहीं प्रमोट किया गया और देखिए हमने उनको कितना यू नो इम्पोर्टेंस दी कि उनकी स्टैचू को हमने वहां पे इंस्टॉल किया।
जी आ, एक तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही एक जैसे कि फैशन ही हो गया है ये कहना कि इसके बारे में भी नहीं लिखा गया, उसके बारे में भी नहीं लिखा गया, सिर्फ एक
जी। नहीं, अपने अपने को पॉलिटिकली परपेचुएट करने के लिए ये कहानी रची जाती है कि हाँ।
जी, तो ये खासकर ये अटैक Jawaharlal Nehru पे होता है, वो जिसको nehru गांधी फैमिली कहते हैं, कि बाकी हर हर कोई को जैसे इम्पोर्टेंस नहीं दी गई।
जी। जी। हाँ।
तो पहली बात तो ये है कि मुझे
भूल जाते हैं कि तीन मूर्ति भवन जब जब इसका रीनेमिंग, जब इसको मेमोरियल बनाया गया था तो लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री थे, राधा कृष्णन राष्ट्रपति थे और इंदिरा गांधी उस समय सिर्फ एक कैबिनेट मंत्री थी शास्त्री के सरकार में।
हाँ, और एक्चुअल फैक्चुअल स्थिति ये है जो कि उस वक्त, और ये ओरल हिस्ट्री वगैरह में सब रिकॉर्डेड है तीन मूर्ति में भी, कि इंदिरा गांधी इसके हक में नहीं थी ये मेमोरियलाइजेशन के, ये बल्कि दूसरे जो साथी थे Jawaharlal Nehru के, ये उनकी इच्छा थी कि ये ज़रूर कि उनका जो स्टेचर है Jawaharlal Nehru का और उनका जो कंट्रीब्यूशन है उसको एक इस तरह का एक परमानेंट मेमोरियल उनके नाम में बनना चाहिए।
जी। जी। वो चाहते थे। होना चाहिए।
और इसीलिए मैं जो एम्फसाइज कर रही थी कि आप देखिए कि मेमोरियल का कंटेंट क्या है। मेमोरियल में nehru को उभार के नहीं दिखाया गया, बल्कि फ्रीडम स्ट्रगल की कहानी लिखी गई। लाइब्रेरी जो थी वो nehru के ऊपर लाइब्रेरी नहीं थी, कहीं पे ये नहीं है कि वो nehru की जीवनियां लिखी जाएंगी वहाँ पे। इनफैक्ट nehru के ऊपर बहुत कम रिसर्च हुई है इस लाइब्रेरी में, हज़ारों टॉपिक्स पे रिसर्च करी गई है। अब वहाँ पे सिलेक्टेड वर्क्स ऑफ राजा जी बने हैं, selected works of Jayaprakash Narayan निकाले गए हैं।
जी।
तो selected works of Jawaharlal Nehru जो है ये Nehru Memorial Museum ने नहीं निकाले, वो एक अलग ऑर्गेनाइजेशन है Nehru Memorial फंड, जो कि एक प्राइवेट ट्रस्ट है, वो निकालते हैं। तो ये भी जैसे गांधी के जो कलेक्टेड वर्क्स थे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने निकाले थे, पर nehru के selected works government of India ने नहीं निकाले हैं, वो एक प्राइवेट ट्रस्ट है जो जिसने निकाले हैं।
जी।
तो nehru को प्रोजेक्ट करने का या ओवर प्रोजेक्ट करने की कभी भी इसमें हमें नहीं दिखाई जाती।
सर, सरकार का रोल नहीं दिखाई।
तो ये जो है कि nehru को कर रहे थे, दूसरों को नहीं कर रहे थे। और देखिए जहाँ तक सुभाष बोस वाली कहानी का सवाल है, मुझे बहुत दुख होता है, इतना हाइप हुआ कि वो जो पेपर्स फाइल्स खुलेंगी उनमें से पता नहीं क्या क्या निकलेगा, और उसके पहले क्या कुछ नहीं कहा गया कि ये यहाँ तक कह दिया गया कि nehru जो थे वो चाहते थे कि नेताजी का कॉन्स्पिरेसी मरवाने की, हाँ कॉन्स्पिरेसी
जी। नेताजी नेताजी की मृत्यु नहीं हुई थी, मृत्यु नहीं हुई थी, सरकार ने उनको मतलब गुमनामी बाबा की पूरी कहानी चाल।
जी, बहुत कुछ, बहुत कुछ, बहुत कुछ कहानियां आपको पता ही है।
हाँ।
और ये भी कि उन्होंने उनके बारे में क्या कुछ नहीं कहा, वो अंग्रेज़ों को कहा कि इनको गायब कर दो और ये और वो है, और वो सारी फाइलें खुल गई, एक चीज़ नहीं उसमें से मिली।
जी। जी।
सुगाता बोस जो कि सुभाष बोस के ग्रैंड नेफ्यू है और बहुत जाने माने हिस्टोरियन है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं, कितनी बारी उन्होंने रिकॉर्ड में कहा है कि हमारी फैमिली के ताल्लुकात Jawaharlal Nehru के साथ सुभाष बोस की डेथ के बाद सिक्सटीज़ फिफ्टीज़ में सिक्सटीज़ में बहुत नज़दीक के थे।
जी, बिल्कुल। जी।
उन्होंने यहाँ तक बताया कि उनके घर में जो नेताजी भवन जिसको अब कहते हैं, Jawaharlal Nehru जब भी कलकत्ते आते थे उनके घर में रहते थे और एक कमरा था जिसको जवाहर का कमरा कहा जाता था।
जी।
तो इस तरह के उनके क्लोज, आप उनकी कॉरेस्पॉन्डेंस देखिए nehru और बोस की, इतना प्यार का भाइयों वाला उनका रिश्ता था। कभी-कभी डिफरेंसेस पॉलिटिकल हर एक के होते हैं, जैसे गांधी जी के साथ सुभाष बोस के डिफरेंसेस थे, पर सुभाष बोस के डिफरेंसेस के बावजूद जब नेताजी ने इंडियन नेशनल आर्मी बनाई और जब उन्होंने इंडिया भेजी अपनी फौज को, तो उन्होंने उसको क्या कहा कि जैसे ही तुम बॉर्डर क्रॉस करोगे और हिंदुस्तान की टेरिटरी के अंदर पहुंचोगे, तुम्हारा commander in chief Mahatma Gandhi होगा, मैं नहीं। उन्होंने महात्मा गांधी को सबसे पहले फादर ऑफ द नेशन की उपाधि दी, एड्रेस किया उन्होंने रेडियो पे, वहां से सिंगापुर से जो वो आज़ाद रेडियो पे जो वो बोलते थे, कोई कहा लोगों को मालूम ही नहीं है कि सबसे पहले उन्होंने ये वर्ड यूज किया फादर ऑफ द नेशन।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी। लोग ये सब बातें भूल जाते हैं।
वो कोई और किस्म के लोग थे। इस, इस, इस इतने जिस आजकल के ज़माने में जो हम लीडर्स देखते हैं वो, वो कभी इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो लोग किस तरह के लोग थे। उनके डिफरेंसेस भी होते थे तो बहुत बड़े लेवल के डिफरेंसेस होते थे। वो देश को आगे कैसे ले, ले जाना है उसके ऊपर होते थे।
उस उन मुद्दों पे उन मुद्दों पे फर्क होता था उनके।
हाँ, वो कोई करियर के लिए या पोजीशन के लिए नहीं। वहाँ पे अगर कंपटीशन था तो ये था कि सैक्रिफाइस कौन ज़्यादा करेगा, वो कोई पावर के लिए कोई भी नहीं लड़ रहा था।
हम्म।
तो ये सारी कहानियां जो है कि Jawaharlal Nehru को जल्दी प्राइम मिनिस्टर बनना था, ये था, ये वही लोग कह सकते हैं जिनको हमारे स्वतंत्रता संग्राम की कहानी के बारे में कुछ भी नहीं पता है।
जी।
तो, तो ये मुझे बहुत बुरा लगता है कि आप भगत सिंह को उभारने के लिए आप nehru को नीचा दिखाना चाहते हैं, सुभाष बोस को उभारने के लिए nehru को नीचा दिखाना चाहते हैं, सरदार पटेल को उभारने के लिए nehru को नीचे दिखाना चाहते हैं।
तो भगत तो भगत
अरे वो हर एक की अपनी जगह है, nehru को भी रहने दीजिए, उनको आप जितना उभारना चाहते हो उभारिए। और ये बिल्कुल गलत एक एलिगेशन है इंडियन हिस्टोरियंस पे कि हम लोगों ने जो है nehru को छोड़ के दूसरे लोगों पे काम नहीं किया। ये फैक्चुअली रॉन्ग है और मैं इसको चैलेंज करना चाहती हूँ कि प्रूव करके दिखाओ। नेताजी पे भी बहुत काम हुआ है, न, सरदार पटेल पे भी हुआ है, भगत सिंह पे हुआ है, और जिन लोगों को लेफ्टिस्ट हिस्टोरियन और ये सब कहा जाता है उन्हीं लोगों ने इन सब के ऊपर बहुत काम किया है।
जी। भगत सिंह पे बहुत काम हुआ है। जी।
तो ये पूरा कंट्रीब्यूशन इंडियन हिस्टोरियंस का आप डिनाई करते हैं और उन पे ये एलिगेशन लगाते हैं कि जैसे हम सब congress भक्त और nehru भक्त रह गए और, और किसी को हमने हाँ, और ऊपर से हम कम्युनिस्ट हैं।
और कम्युनिस्ट और कम्युनिस्ट। जी।
तो ये अजीब किस्म की ये सारी एलिगेशंस है जो कि जो जिसके एक बेसिस बना के फिर आप चाहे एनसीईआरटी की किताबें हटा दीजिए, हिस्ट्री बदल दीजिए, नई नई कहानियां रच दीजिए।
जी।
तो एक पूरा जो है एक नैरेटिव बनाया गया है जो कि चलाया गया है लोगों में। होपफुली लोग ये सब चीज़ों को रियलाइज करेंगे, देख पाएंगे।
को रियलाइज करेंगे। सलिल जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो जो थोड़ा बहुत आपने अपने आर्टिकल में भी लिखा है कि nehru के लिए हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद बहुत प्रेम था। इस प्रेम को आपने एनालाइज किया, ये था एक तो कि आम जनता का एक की तरफ से प्रेम था, और दूसरा जिसको आपने बोला है कि एक एलीट, एक लिमिटेड एक एलीट जो था जिसमें कई किस्म के लोग थे, जिसमें ब्यूरोक्रेसी के भी लोग थे, एकेडमिक्स के लोग थे, पत्रकार थे, तमाम किस्म के लोग थे, जिसके कॉम्पैक्ट की वजह से nehru के प्रति इतना प्रेम था। लेकिन 1990 के दशक से शायद ये जो कॉम्पैक्ट था इसमें परिवर्तन आता है, हमारा एलीट का विस्तार होता है, मिडिल क्लास का एक्सपेंशन देखने को मिलता है। इसीलिए इनकी जो ग्राउंडिंग थी वो शायद उन वैल्यूज़ में नहीं थी जो आज़ादी के तुरंत बाद के दशकों में जो वैल्यूज़ देखी गई थी, जो डोमिनेंट थी। तो इसके बारे में ज़रा बताएंगे कि किस तरह से वैल्यूज़ चेंज हुए और उसकी वजह से nehru को आज डीलेजिटिमाइज करना इतना आसान क्यों हो गया है?
Nilanjan, दो तीन चीजें हैं।
जी।
एक तो जो आपने बताया वो तो है ही कि एक खास दौर में जब एक एक्सपेंशन होता है एक ग्रुप का, नए ग्रुप्स अंदर आते हैं, फर्स्ट एंट्री जिनकी होती है, तो वो ट्रांजिशन का फेज जो है उसमें ख़ास तरह की अनसर्टेनिटी, प्रिकेरियसनेस और उस प्रिकेरियस उससे एक रूथलेसनेस निकलती है, कॉम्पिटिटिव वगैरह, तो वो सारा इथॉस जो है धीरे-धीरे बदलने लगता है। लेकिन वो सिर्फ एक नेचुरल एवोल्यूशन का ही हिस्सा नहीं है, वो मुझे लग रहा है ख़ास कोशिश भी है। अ, सब लोगों के दिमाग में एक देश की तस्वीर होती है, nehru के दिमाग में भारत का भविष्य क्या होगा एक तस्वीर थी, और एक हमारे समाज का बहुत बड़ा तबका था पचास और साठ के दशकों में, जिसमें कि उस देश की तस्वीर में पूरी भक्त, पूरी एक श्रद्धा, पूरा एक विश्वास था कि हमारा देश उस तरह, उस तरफ जाएगा। अब जाहिर सी बात है कि वो तस्वीर सारे लोगों की तस्वीर नहीं, आज वो एक तस्वीर कॉन्सेंसुअल नहीं है।
हम्म।
हमको लग रहा था कि पचास और साठ के दशक में खास तरह की सर्वसम्मति है, खास तरह की कॉन्सेंसस है कि देश का भविष्य किस तरह का होना चाहिए। एक तो वो कॉन्सेंस,
आपस में किस तरह का रिश्ता होना चाहिए उसके बारे में भी।
हाँ, प्लूरलिज्म होना चाहिए, कॉन्फ्लिक्ट समाज में रहेंगे लेकिन उनको कंटेन करने का तरीका है, एक प्लूरलिज्म रहेगा, एक आधुनिक देश बनेगा, लेकिन जो हमारी परंपरा के कुछ सकारात्मक पहलू हैं उनको हम साथ लेते हुए चलेंगे, एक बहुत निराला देश बनेगा। एक सपना भी था, थोड़ा हो सकता है अनरियलिस्टिक हो, ऑप्टिमिज्म जब आदमी होता है तो थोड़ा अनरियलिस्टिक भी हो जाता है, लेकिन वो था, वो कॉन्सेंसस भी पूरी तरीके से टूटने लगा। nehru उस कॉन्सेंसस के लीडर थे और उसका हिस्सा भी थे, और जब वो कॉन्सेंसस टूटती है तो वो फिर nehru पर भी एटीट्यूड्स लोगों के कहीं ना कहीं पे बदलने लगते हैं। तो एक तरफ तो कॉन्टेम्प्ट है nehru को लेकर रूलिंग क्लासेस में, मुझे मानना है कि एक थोड़ी सी इग्नोरेंस भी है nehru को लेके, थोड़ी सी वो फैलाई भी जा रही है, थोड़ी इग्नोरेंस भी है अभी, और कुछ एक अपैथी भी है, कुछ एक इंडिफरेंस भी है। लेकिन मुझे लगता है कि ये बदलेगा, इसलिए कि समाज किसी एक हालत में तो नहीं रहता है, फिजा बदलती है, चीज़ें बदलती हैं, सोच बदलती है।
एक मुझे लगता है कि एक शुरुआत होगी एक मॉरल इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन की, उसमें कॉम्बिनेशन होगा मॉरल और इंटेलेक्चुअल का, जिसमें कि फिर ये सारे विचार एक बार को फिर से आएंगे, जिसमें कि हम फिर से पहचानेंगे कि गांधी की विरासत क्या है, nehru की विरासत क्या है, टैगोर की विरासत क्या है, हमारे नेशनल मूवमेंट की विरासत क्या है, और वो फिर से एक बार हमारे देश के डीएनए में आएगी और लोगों की मानसिकता में वो इंटरनलाइज करेंगे लोगों को। एक हमें मॉरल इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। हो सकता है कि यही मौका है कि उसकी शुरुआत हो जाए। एक सुगबुगाहट तो हल्की फुल्की मुझे दिख रही है, लेकिन अब देखना पड़ेगा कि वो किस तरीके से डेवलप होता है। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से nehru दरकिनार हो गए। एक तो प्रोजेक्ट है कॉन्शियसली, वो तो क्लियर है, nehru बैशिंग और nehru की लेगेसी को कॉन्शियसली हटाने की कोशिश है, लेकिन कुछ एक एक जो कॉन्सेंसस टूट गई है तो उससे भी लग रहा है कि nehru कुछ डिस्पेंसिबल लोगों को लगने लगे हैं, या nehru के जो आइडियाज़ हैं, चाहे प्लूरलिज्म का आइडिया, चाहे सेक्युलरिज्म का आइडिया, ये लगता है कि हमारे देश को उस तरह से प्लूरल बनाने की बजाय एक यूनिटेरियन किस्म का समाज बनाया जाए जिसमें कि एक धर्म, एक भाषा, एक कल्चर, एक रीजन का डोमिनेशन होगा, तो फिर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, बड़ी आसानी से सब कुछ चलता रहेगा। ये लोगों का मानना हो गया है कि प्लूरलिज्म में तो कॉन्फ्लिक्ट की समस्याएं ज़्यादा होती हैं। तो कुछ फिजा तो बदली है काफ़ी पिछले 20, 30, 40 साल में, लेकिन वो फिर बदलेगी, और लेकिन उसको बदलने के लिए एक हमें मॉरल इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन की ज़रूरत है, और वो फिर से nehru, गांधी और नेशनल मूवमेंट को हमारे सरोकार के केंद्र में फिर से वापस लाएगा।
मृदुला जी, आपको, आपका कितना कॉन्फिडेंस है जो बात सलिल भाई बोल रहे हैं कि फिर से एक मॉरल और एक इंटेलेक्चुअल हम लोगों के यहाँ रेवोल्यूशन को देखने को,
क्योंकि हमारा नेशनल मूवमेंट वही था, वो एक मॉरल इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन था। आज़ादी की लड़ाई तो थी ही, वो एक मॉरल रेवोल्यूशन था। सॉरी,
कितना कितना कॉन्फिडेंट हैं आप? और दूसरी बात यह है कि कहीं ना कहीं जो सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट मुझे लगता है वो है कि फ़िलहाल आज की ये जो सरकार है, जो संघ परिवार की जो राजनीति है, इनके पीछे सबसे बड़ा जो nehru के विजन से जो परेशानी है वो है उनके सेकुलरिज्म, उनके प्लूरलिज्म पर विचार। यहाँ पे जिस तरह से हमको हिंदुस्तान में माइनॉरिटीज़ का को जिस तरह से खतरा फेस करना पड़ा है, हर दिन नए किस्म के चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। आज उत्तराखंड की बात है, वहाँ पे महाराष्ट्र में डिप्टी चीफ मिनिस्टर होके भी सबको औरंगज़ेब की औलाद करके लेबल करते हैं। प्रधानमंत्री कर्नाटक में जाके बजरंग दल को बिल्कुल अलजेब्रा के इक्वेशन के तौर पे Bajrang Dal is equal to Bajrang Bali, शायद पहली बार किसी प्रधानमंत्री ने इस तरह से इक्वेट किया। इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। और जो हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो कोई अपने जो काम है उनको नहीं करते, इलेक्शन कमीशन इस पर बिल्कुल रिएक्ट नहीं करती है। तो इस सब चीज़ को लगता है कि nehru को अगर हम हटा दें तो हम पूरी तरह से अपने कम्युनल एजेंडे को <coughs> हिंदुस्तान पे हावी कर देंगे। जहाँ पे एक तरह से आम लोगों में भी थोड़ी बहुत सहमति है कि भाई कुछ भी करिए, मुसलमानों को कुछ ज़्यादा बोलते हैं, एसेंशियली माइनॉरिटीज़ के बारे में जब बात करते हैं, जनता की बात एसेंशियली मुसलमान को लेके होता है। तो आपको इस सब चीज़ में देखते हुए फिर भी कितना कॉन्फिडेंस है कि दोबारा से एक नई सोच फिर से बन पाएगी?
विश्वास इसलिए है कि नई सोच बन पाएगी क्योंकि वो ज़रूरी है, उसके बगैर हमारा काम नहीं चल सकता।
जी।
अगर इस देश को बचना है, अगर इसको आगे जाना है, और अगर हम पूरा इतिहास अपना देखें और दुनिया का देखें, ऐसे दौर आते हैं, दूसरे देशों की ज़िंदगी में भी आए हैं। आप वापस जाइए, जो जर्मनी में जाइए, आप जापान में जाइए, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले का जो पूरा फेज़ है, इटली में जाइए, तो जो इतनी एडवांस सिविलाइजेशंस थी, जर्मनी का खासकर आप देखिए कि अचंभे की बात है कि जो माना जाता था एक तरह से यूरोपियन सिविलाइजेशन का हार्ट माना जाता था जर्मनी, म्यूज़िक वहाँ का बेस्ट, फिलॉसफी वहाँ की बेस्ट, हर चीज़ में अगर आप देखें तो एक पिनिकल पे वेस्टर्न सिविलाइजेशन आपको जर्मनी में मिलती थी।
जी। जी।
नाइनटीन सेंचुरी, एटीन सेंचुरी से सेवनटीन सेंचुरी से आप पूरा देखिए, लूथरन रेवोल्यूशन वहाँ का कितना रेवोल्यूशनरी उनका ट्रेडिशन था।
जी।
जब मार्क्स बात करते हैं नाइनटीन सेंचुरी में तो जर्मनी के बारे में as a leader of revolution सोचते हैं कि आगे जाएगा। पर ऐसा दौर आया जबकि इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल कई रीजंस थे जो कि वो बिल्कुल दूसरे डायरेक्शन में चला गया, और जैसे कि कुछ दिन के लिए लोगों में एक पागलपन सा हो गया। नहीं तो आप कैसे ये सोच सकते हैं कि इतने एडवांस सिविलाइजेशन, पढ़े लिखे लोग वो ये टॉलरेट कर लेंगे कि एक कम्युनिटी को मार्जिनलाइज किया गया और छः मिलियन जूस जो हैं उनका फिजिकल एक्सटर्मिनेशन हो गया।
जी।
तो पर कुछ हुआ जो कि पर उनको फिर समझ आई, और उसके बाद अब आप देखिए कि जर्मनी ने किस तरह के रूल्स और लॉज बनाए हैं कि वो जो आइडियाज़ हैं उन्होंने कहा है कि दोबारा हम अलाउ ही नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने रियलाइज़ किया है कि इन आइडियाज़ से पूरे उनको कितना नुकसान हुआ।
जी।
नुकसान जूस का नहीं हुआ, उनका तो हुआ ही जो हुआ, पर जर्मन्स का कितना नुकसान हुआ, अपने पे कितना बुरा असर होता है आपकी सोसाइटी पे जब आप ये इस तरह की नेगेटिव चीज़ें सोसाइटी में फैलने देते हैं, जब आप हेट और नफ़रत और ये सब चीज़ों पे, क्योंकि कोई भी दुनिया का कोई फिलोसफर आज तक जो पैदा हुआ है कि जो कहेगा कि hate is a good thing.
जी।
आप जीसस ले लीजिए, बुद्धा ले लीजिए, भगवान कृष्ण ले लीजिए, राम ले लीजिए, किसी से कहलवा दीजिए कि दूसरे से बैर करना अच्छी बात है।
जी।
जी।
<laughs> तो ये पूरा सिविलाइजेशन का जो हिस्ट्री है उसमें अगर हम देखें तो कोई भी इसको कभी भी फॉर अ लॉन्ग टाइम तो जस्टिफाई नहीं कर सकता। हमारे अब गांधी जी कितनी बार उनके कोटेशन हैं जो वो कहते हैं कि बुरे दौर आते हैं, tyrants come but they are always defeated. He says again and again, remember, they are always defeated, they can never last long. तो हम एज हिस्टोरियंस अगर हम पूरा दौर देखते हैं, फिर अब अपना, अब आप nehru की डिस्कवरी ऑफ इंडिया अगर पढ़ लीजिए सिर्फ, तो पूरा जो स्टोरी ऑफ इंडियन सिविलाइजेशन जो उसमें है, तो अगर उसमें सच्चाई है जो nehru ने स्टोरी लिखी है हमारी सिविलाइजेशन की, कि इसका कोर जो है वो प्लूरलिज्म है, इसका कोर जो है डाइवर्सिटी है, इसका कोर जो है एक साथ रहना है, तो जो नेगेटिव आइडियाज उसी सोसाइटी में से निकलते हैं क्योंकि टेंशन्स होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, तो वो कब तक रह सकते हैं?
जी। और आगे का दृश्य भी दिखता है। जी।
अगर या हम बिल्कुल बदल जाएँगे और इंडियन सिविलाइजेशन कुछ और बनना पड़ेगा।
जी।
अगर हम इंडियन सिविलाइजेशन में बिलीव करते हैं कि हमारा एक विरासत है, हमारा, हमारी।
उस विरासत में आज का जो करंट, जो प्रेजेंट मोमेंट है, जो राजनीति है, ये नहीं चल सकता, ये कोएग्जिस्ट नहीं करते एक समय के बाद। आप दोनों का बहुत धन्यवाद और कि आप लोग इस इस दौर में भी बहुत ऑप्टिमिस्टिक है और मुझे यकीन है कि जब इतिहास और जो वक्त राजनीति की दिशा बदलेगी तो हम फिर से बैठेंगे और फिर से बात करेंगे। बात जो है सिर्फ तीन मूर्ति भवन के नाम बदलने का नहीं है, nehru का नाम हटाने का नहीं है, बात उससे कहीं और ज़्यादा बढ़ चुकी है। जैसे आप दोनों ने समझाया हमको कि पूरी एक सोच है, एक सर्टन वैल्यू सिस्टम है, एक सर्टन पॉलिटिकल विजन है जिसको परिवर्तन करने की कोशिश की जा रही है। आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
हम भी यकीन करेंगे हमारे आज के दो मेहमानों की तरह कि वक्त बदलेगा, एक यू टर्न होगा, तब हम फिर से बात करेंगे, इसी तरह से हम लोग दोबारा बात करेंगे। नमस्कार।